अब इस print आउट को हम इसको पर रखेंगे अब आप देखेंगे प्रिंट ओने के बाद अब आपको प्रेस्ट रहते है इस तरीके से प्रेस्ट हो गया और आपको बच्चों के कपड़ों में सूज में किसी में भी इस टाइप से स्कॉण लगा सकते हैं तो पर से टेपर लगाएंगे जो कि एक एक वन टाइम में उपर नीचे दोनों साइड से प्रिंट हो जाता है अब शेप्र फिर नए दिन के साहँ एक और नए वीडियो में फिर से स्वाकर है आप लोगों का और आज आपको मैं लेकर पहुंचाओ एक खास कंप्री के बाद करती है और आपके लिए कार्मेंट एंट टेक्स्टाइल मशीन करती है वह भी बात करते हैं सब कुछ ही आपको बताएंगे और चुरू करते हैं बात कर लेते हैं इमेल एक वैपसाइड सब कुछ दिया जाएगा इस वीडियो में आपको तो तेले इस प्रीडू करते हैं तो है सब्सक्राइब करते हैं अब को कंपनी के बारे प्रीज बताएंगे और हमारी कंपनी का नाम है इंप्रेशन मशीन दी इंडिया प्राइब लिम्टेड और हम अबाइडा वीजिय दें वाइडा सेक्टर 10 में में अफेक्टी है सी 59 सेक्टर 10 और हम घर्मेंट प्रिंटिंग की मेंशीने मैनिफेक्ट्रिंग करते हैं लाइक आपका जो चैना वेस में होती हैं उनका हम सब्टिट्ट्यूट देते हैं कि इंडिया मेड मेड बिशीन है आपका कंटचसाती है कि आप टायनभी ऐंवास उनधी इनधी आउस इंद्स बनाथे हैं आपका टी شट्र प्रिंटिंग मशीने है लेनआरड पिरंपिंटिंग मशीन्थफ season अपीello कर दियसा कस्टोमर्ऑ डिजाइन के साफ है कॉस्तुमाइज पर पर प्रिंट कर सकते हैं इसमें पहले कपड़े पर प्रिंट किया जाता है और उसके बाद आपका उसका स्टेशिंग होता है तो अभी हम दिखाएंगे कि पल्ला कैसे प्रिंट होता है इसमें सबसे पहले प्रिंटर रहेंगे इस तरीके से यह फुल्ली ओटोमाटिक मशीर है तो यह जैसी बटन दबाएंगे यह बटन प्रेस करने से ओटोमाटिक हमारा ट्रे अंदर चला जाता है यह देखिए आप यह प्रेंदर चला गया अब spark 때 यह पीज 10иком से में 15 shy के अधर चर्च से कर लेगा दूसरा होगा नावा नीज fan प्रेंट हो जाएगा इससे कर लेंगे की देर में मुआ प्रींटेंग के अंदर दोथने टायम में हम दूसरा सेटिंगे जैसे सेटिंग होगा फिर हम ट्रे को स्लाइड करेंगे भलालकति चला जाएगा है कफ़ने ट्रे रहे कंगे यह पृव्टन भलाईटे को देख सकते हैं यह विद्वितमार 10 प्रेंटिंग के क्वालिटी आप देखें इसी टैप से आई पील टी शिर्ट इस्पोर्ट जर्सी और आपका फ्लैग इसके लाब आपका ट्रैक सूट यह सब प्रिंटिंग कर सकते हैं तो इससे जो आपने लगाए इसी बेश से यह लाइट गलर है यह ट्रांसफर हो चुगा है 100% ट्रांसफ के बाद अब इसका कटिंग होगा और इसके बाद इसका टी-शेट चलाई हो सकता है यह पर्मानेंट प्रिंटिंग है यह 100% पर्मानेंट है और यह लंबे टाइम तक कभी भी कितना बीवार दोल लीजिए कभी भी लाइफ टैम में कभी कलर ने शुटेगा इसका तुसर इ प्रिंटे में अप्रोक्समें 100-120 पल्ले प्रिंट कर सकते हैं और अगर मुल्टीबल साइज के लगाएंगे चोटे-चोटे तो उसके लाबा प्रेक्शन भर जाएगा और भी कुछ मशीन है तो देख सकते हैं आपको यह सिक्स्टी बाइट इंचिस का मशीन है 16 20 इंची का वहल्टा आप लेखेंगे तो इस में डीया आप ले दिया जैसे इधर सायद में हमारा प्रेस होजाता है तो आप दूभर साइड़ कर सकते हैं अभी हम इसमें करके दिखाएंगे यह तब तक हम तयारी करते इस पर इस वह फ्रोस्किस्टी कर रहें तो यह भी हमारा हीट प कर सकते हुश्ट लगार तो तयार हो जाए गा तक चुब यह था कर चुका है यह संसे लेकिन थंदा करने के बाद यह थोड़ा थंदा करने के बाद पर आपको अपर अब शुकाएंगे । अब इसको आप सूट में और आपके बच्चों के कपड़ों में सूज में किसी में भी इस टाइप से स्टोन लगा सकते तो इसको हम बोलते हैं स्टोन पेस्टिंग मशीन इससे मुल्टीबल काम कर सकते हैं इस टाइप से स्टोन भी रगा सकते हैं और सब्लीमेशन प्रिंटि तो यह मल्टी यूज मिशीन होती है और इसमें कस्टमाइज साइज भी हम बनाते हैं इस तरीके से स्लाइट करना है और अपने आप से आप हो जाए गई अब नेक्स मिशीन आपको दिखाते हैं यह हमारा ऑटमेटिक डबल वैड है जैसे कि हमने लोगो टाइप का प्रिंटि चाहिएक यह हमारा कपड़ा है इसको इजड़ स्लाइड करेंगे हम पहले इसस पर प्रेस कर दिया यह भी ऑटमेटिक प्रेस होजाता है तब तक हम दूषरे स्टिकल लगा सकते हैं यहां पर दूसरा प्रिट है इसको उपर एक कपड़ा लगा के और इसको उपर दुबारा से हम यह सब्लीमेशन जो भी हम करना चाहें वह इस तरीके से लगा सकते हैं अब इसको देखेंगे तो अभी से हम अटाएंगे इसको थोड़ा सा ठंड़ा करना परता है यह थोड़ा ठंड़ा करने के बाद इसको इस तरीके से स्लाइड चुटा दिया जाता है अब आप देखेंगे कि 100% ट्रांसफर हो गाई क Works सकते है यह कि से पर सकते हैं टी शेट पर सूट पर सूट परींटिग ज अब सब्सक्री लिए दिखा सकता wus agWhen यह फो साइज तक का प्रिंटिंग करना हो तो इस टाइप की छोटी मिशीन यूज किया जा सकता है उसके बाद हमारा है इंबोजिंग मशीन में अभी हमने कोई नहीं लगाया हुआ तो बस हम इसको प्रेस करके दिखाएंगे इस जैसे आपके होडी पे इंबोजिंग करना हो किस तरीके से इसके अगेस के आपके-प्रिंटिंग मशीन में ये उसके आप को लगा है करना तरहें। इसे प्रोडेट्शन बेस है इसमें एक गंटाइमें एक प्नेट एक शुट यंग। अप्पक्र टाइट में इसे अप deposit इवेंट में यहां तक देखोगे यहां एक परसन ने एक्जिविशन में पहना हुआ है तो यह चीजें आप इस में से प्रिंटिंग कर सकते हैं यह उत्मेंटिक सिंगल बैड है यह फुल्ली ऑटमेटिक मेशीन है और इसमें मैनूल भी बनाते हैं अगर किसी के इसमें आपको आपको अटमेटिक भी दे सकते हैं इस तरीके से लूज करते हैं इस तरीके से टाइट करने का फीचर दिया हुआ है और इसमें यह डाई लगी हुई है यह डाई चेंज होती है अब देखेंगे के नीचे पेपर लगाना होता है कि बब्लगाने के बाद फिर अनिचे दाउन कर देंगे यह डाउन किया फिर इसको हम आगे टाइट करने का उपसर होता है तो यह यह प्रेस कर दिया अब यह थोड़ा सा टाइट करने का यह बटन दबाते ही तो यह ऑटमेटिक आगे बढ़ जाता है अब इसके उपर हम दूसरा उपर से पेपर लगाएंगे जो कि एक ही वन टाइम में उपर और नीचे दोनों साइट से प्रिंट हो जाता है अभी हमने यह उपर लगा दिया है फिर हम इसको पेपर को लगाने के बाद इसको प्रेस करेंगे तो आटमेटिक लिए आपका यह ट्रांसफर हो जाएगा और इसमें टाइमिंग लगता है हमारा 50 सेकंड का आप देख सकते हैं सकता हैं मैं और इसमें प्रिंट हो ज़्वाद हमारा आपंसपर को निकलने के लिए उप Après प्रेपर लगा को जूटाइगे अब इसकी क्वुलिप देखेंगे तो दोनों साइड में 100% सेम टाइप का प्रिंट हुआ है आप कोई भी लेंगार देखेंगे नीचे ऊपर एकदम एड़ेडिस सेम लेंगार प्रिंट हुआ है इसको हम आगे बढ़ा के भी दिखाएंगे भी आपको नीचे किया आप इसको आटमेटिक यह ऑटमे करेंगे यह देखिया यह हमारी मेन्वल डबलवेड मशीन है तो आप देखेंगे कि इस पर हमने अपना अपना सेट किया अब इसको पर हम आपको डीटी अप्रिंटिंग करके दिखाएंगे यह लगा रहे है आप इस पर सब्लीमेशन भी कर सकते हैं और डीटी अभी गर सक लब यह सकी है इस तरीगे से प्रैस हो जाती है और में नहीं है यह है जब तक हमार चाइब प्रिंटिंग अगा तक हम इस दूसरे बैट पर त्यार कर सकते हैं जिसके पास एयर कंप्रेशन नहीं लगाना है इसको उसके लिए यूज होती है स्टाइप से बजर बजता है बजर बजने के बाद आप इस उठाएंगे तब तक ये उधर साइड में आप मूव कर सकते हैं अभी हमारा प्रिंट हो चुगा है इसको थोड़ा ठंडा करेंगे और आपका कैनवास प्रिंटिंग कर सकते हैं ब्लैक कलर पर प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंटिंग कर सकते हैं तो इस टैप से यह डीटिया प्रिंटिंग होता है सबयाइब टो पर श्रसदेट इसे लिए इसके लिए आप हमेल कर सकते हैं अपने बनाना चाहते हैं अपने हुनल बना बनाना चाहते हैं आपने घ्रसदिटिबूटर नयुक्तरि यहां मिनाटि मतलज कर देज तो कोई भी हमें से दाल पर इने हैं दालेंगे तो हम उनको अपना डिलेयर डिस्ट्रिबूटर एक्वार्डिंग तो तुमसें कंडिशन कंपनी के साफ से दे सकते हैं तो आपकी टैक्टे विजेट कर सकते हैं हमारा नोईडा सेक्टर 10 में सेक्टर 10 में है और हमारा एड्रेर जो पर्परेट ऑफिस है वह सी 105 सेक्टर 10 में है तो वहां मिलके कोई भी अपना पॉंट्रेक्स साइं कर सकते हैं और कोई भी मेशीन ले सकते हैं यह मेशीन के डिलेवरी हम चार से पांच दिन के अंदर दे देते हैं तो थैंक्यू सार थ